हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech. गाइस आज इस वीडियो में मैं आपको क्रिएट करना सिखाऊंगा वन क्लिक Hibernate Shortcut, जिसको आप अपने टास्क बार पर भी प्लेस कर सकते हैं और जब भी आप इस आइकन पर, इस शॉर्टकट पे क्लिक करेंगे आपका सिस्टम डायरेक्ट Hibernate हो जाएगा। Hibernate आपके विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का एक ऐसा फीचर है जिसकी मदद से सपोज आप कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क कर रहे हैं, अर्जेंट आपको बीच में से उठ के जाना है, आप अपना वो टास्क क्लोज भी नहीं करना चाहते, लेकिन आप चाहते हैं कि आप अपना सिस्टम ऑफ कर दें, तो आप वहां पर सिस्टम को शटडाउन करने की जगह चूज कर सकते हैं Hibernate. इसमें होगा क्या, जब भी आप अपने सिस्टम को वापस से ऑन करेंगे तो आप अपना टास्क फिर से वहीं से रिज्यूम कर सकते हैं जहां पर आप उसको छोड़कर गए थे। यानी कि एक रिज्यूम फीचर है आपके विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का। कैसे इस शॉर्टकट को क्रिएट करना है चलिए बताता हूं मैं आपको। तो यहां पे आपको अपने नॉर्मल ब्लैंक डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करना है, then new पर जाना है, then shortcut पे क्लिक करना है। शॉर्टकट पे क्लिक करने के बाद आपके पास लोकेशन ऑफ the item यहाँ पे आएगा। तो हम यहाँ पे एक डायरेक्ट कमांड लिख रहे हैं जिसकी मदद से हम डायरेक्ट उस कमांड से Hibernate फीचर को ट्रिगर कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप कमांड लिखेंगे rundll32.exe, then उसके बाद एक स्पेस देंगे। स्पेस देने के बाद आप लिखेंगे पावर, P O W R, ठीक है, P O W E R नहीं है, P O W R है, then P R O F power profile dot D L L, ये आपको लिखना है। Then इसके बाद जस्ट एक कॉमा लगाना है। Then यहाँ पे आप लिखेंगे सेटअप सस्पेंड स्टेट, ठीक है, स्टेट में भी आप एस टी ए टी यू लिखेंगे, यहाँ पे S T A T E नहीं लिखेंगे। सेम आपकी यहाँ पर स्पेलिंग होनी चाहिए, जो मैंने यहाँ पे लिखा है सेम वैसा होना चाहिए, कोई भी एक्स्ट्रा कॉमा, कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं होगा, अदरवाइज ये कमांड वर्क नहीं करेगी। ठीक है, तो आपको इस कमांड को यूज लेना है। Then आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे इस कमांड का नाम लिख सकते हैं Hibernate. ठीक है, then आप फिनिश कर देंगे। फिनिश करने के बाद आपके पास यहाँ पे एक शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा। इसका आप आइकन चेंज कर सकते हैं, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाएंगे, then change icon पे जाएंगे। चेंज आइकन पे जाने के बाद आपको जो अप्रोप्रिएट यहाँ पे आइकन लगे वो आप यहाँ से चूज कर लेंगे, जो भी आप Hibernate के लिए आइकन यहाँ पर चाहते हैं। सपोज मैं यहाँ पे आइकन चूज कर लेता हूँ, ठीक है, ये वाला आइकन सपोज मैं चूज कर लेता हूँ। आप चाहें कोई अलग से आइकन भी डाउनलोड करके यहाँ पे लगा सकते हैं। अप्लाई कर देंगे, ओके कर देंगे। यहाँ पे Hibernate का आइकन मेरे सामने यहाँ पे आ गया है। राइट क्लिक करके मैं इसको शो मोर ऑप्शन में जाके पिन टू टास्क बार यहाँ पे कर देता हूँ, जिससे कि ये मेरा आइकन यहाँ पे आ गया। अब जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा मेरा सिस्टम Hibernate हो जाएगा। ठीक है, तो आपको कमांड का यहाँ पे बेसिकली सबसे ज्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि कमांड केस सेंसिटिव है। आपको डिस्क्रिप्शन से भी मिल जाएगी ये कमांड कॉपी करने को, और जस्ट यहाँ पर वन क्लिक शॉर्टकट आपका Hibernate का क्रिएट हो गया है। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लोगों तक पहुंचाइए, स्प्रेड कीजिए, और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।